दोस्तों आज हम करेंगे भारतीय संविधान के भाग एवं अनुच्छेद। तो सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel पे। तो आज का हमारा जो सेकंड टॉपिक है आपके कि भारतीय संविधान के भाग एवं अनुच्छेद से रिलेटेड टोटल कितने भाग हैं, सब कुछ आपको आज के इस वीडियो में बताया जाएगा। अगर आपने फर्स्ट वीडियो नहीं देखा तो जरूर देख लीजिएगा चैनल पे जाके, जो कि हमने किया है भारतीय संविधान के विदेशी स्रोत। शुरुआत करते हैं तो शेयर कीजिएगा ज़्यादा से ज़्यादा अपने सभी दोस्तों के साथ एंड लास्ट तक जरूर देखिएगा, जिससे कि आपका सब कुछ क्लियर हो जाए आज की इस वीडियो से। फर्स्ट भाग फर्स्ट है आपका, जिसमें कि आपके संघ एवं उसके राज्य क्षेत्र का उल्लेख है और जो आपके Article की अगर हम बात करें तो वन टू फोर, ठीक है, एक से आपके चार तक जो अनुच्छेद है जिसमें कि आपके संघ एवं उसके राज्य क्षेत्र के बारे में उल्लेख है और भाग फर्स्ट के अंतर्गत आता है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका भाग टू, जिसमें कि आपके नागरिकता के बारे में उल्लेख है। नागरिकता के बारे में अगर ऐसा क्वेश्चन बनता है कि नागरिकता के बारे में आपके किस भाग में उल्लेख है तो आपके भाग दो में है। और Article की अगर हम बात करें तो Article आपका फाइव टू इलेवन, ठीक है, नागरिकता। नेक्स्ट है आपका भाग थर्ड, जिसमें कि आपके मौलिक अधिकार के बारे में उल्लेख है, जो कि आपके Article ट्वेल्व से आपका थर्टी फाइव तक। नेक्स्ट है आपका भाग फोर, जिसमें कि आपके नीति निर्देशक तत्वों के बारे में आपके भाग फोर में उल्लेख किया गया है। और Article की अगर हम बात करें तो थर्टी सिक्स टू इलेवन जो आपके अनुच्छेद हैं, जिसमें कि आपके नीति निर्देशक तत्व एंड भाग फोर में आपको उल्लेख किया गया है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, अब है आपका भाग फोर ए। भाग फोर ए जिसमें कि आपके मूल कर्तव्य के बारे में उल्लेख है। मूल कर्तव्य किस Article के अकॉर्डिंग आपका फिफ्टी वन ए, ठीक है, फिफ्टी वन ए के अकॉर्डिंग आपका मूल कर्तव्य एंड भाग फोर ए। नेक्स्ट है आपका भाग फाइव, जिसमें कि आपके संघ के बारे में उल्लेख है, जो कि आपका Article फिफ्टी टू से लेके आपके वन फिफ्टी वन तक, ठीक है। नेक्स्ट आता है आपका भाग सिक्स, जिसमें कि आपके राज्य के बारे में उल्लेख है, जो कि आपका वन फिफ्टी टू Article से टू थर्टी सेवन तक। अब आगे आता है आपका भाग सेवन, जो कि आपके पहली अनुसूची के भाग खा के राज्य हैं और Article की अगर हम बात करें तो टू थर्टी एट जो कि निरसित, तो यह आपके भाग सेवन के अंतर्गत आता है, ठीक है। नेक्स्ट आता है आपका भाग एट, संघ राज्य क्षेत्र। संघ राज्य क्षेत्र आपके किस भाग में है तो भाग एट में है। और Article की अगर हम बात करें इसमें तो आपके टू थर्टी नाइन से लेके आपके टू फोर्टी टू तक। फिर देखते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट आता है आपका भाग नाइन। भाग नाइन जिसमें कि आपकी पंचायतों के बारे में उल्लेख है, जो कि आपका टू फोर्टी थ्री Article two forty three से आपका कास्ट तक जो Article है, इसमें आपके भाग नाइन में और पंचायतों के बारे में उल्लेख किया गया। फिर भाग नाइन के टू पार्ट्स है आपके ए एंड बी, तो नाइन ए में आपका नगर पालिकाओं के बारे में एंड नाइन बी में आपका सहकारी समितियों के बारे में। अब देखते हैं नेक्स्ट है आपका भाग टेन, जिसमें कि आपके अनुसूचित और जनजातीय क्षेत्र के बारे में उल्लेख है आपका भाग टेन में, और Article आपका two forty four and two forty four A. फिर देखते हैं नेक्स्ट है आपका भाग इलेवन, जिसमें कि आपके संघ और राज्यों के बीच संबंध के बारे में उल्लेख है, और Article की अगर हम बात करें तो आपका टू फोर्टी थ्री से लेकर आपका टू सिक्सटी थ्री तक।
नेक्स्ट है आपका भाग ट्वेल्व, जिसमें कि आपके वित्त, संपत्ति, संविदाएं और वाद का उल्लेख है। और Article की अगर हम बात करें तो 264 से आपका 300 ए तक है आपका, ठीक है। भाग ट्वेल्व में वित्त, संपत्ति, संविदाएं और वाद। फिर देखते हैं नेक्स्ट। अब नेक्स्ट आता है आपका भाग थर्टीन। भाग थर्टीन में अगर हम देखें तो आपके भारत के राज्य क्षेत्र के भीतर जो व्यापार होता है, वाणिज्य एवं समागम, ठीक है, किस भाग में है? थर्टीन में। Article की अगर हम बात करें तो 301 से आपका 307 Article. अब देखिए नेक्स्ट है आपका भाग 14, जिसमें क्या है आपके संघ एवं राज्यों की जो अधीन सेवाएं हैं वो आपके किस भाग के अंतर्गत है? आपका भाग 14। Article की अगर हम बात करें तो 308 से आपका 323 तक है, ठीक है। अब देखिए जैसे कि हमने देखा कि 9 के टू पार्ट्स थे आपके नाइन ए, ठीक है। उसी तरह से जैसे आप देख रहे हैं कि भाग फोर्टीन ए, ठीक है, इसका भी आपका एक पार्ट जो कि आपका अधिकरण और Article की अगर हम बात करें तो 323 ए एंड 323 सी, ठीक है, अधिकरण के बारे में। अब इम्पोर्टेंट ये रहता है आपका निर्वाचन के बारे में, कभी-कभी क्वेश्चन बन जाता है कि निर्वाचन के बारे में किस भाग के अंतर्गत आपके बताया गया है, तो भाग 15 है। और Article की अगर हम बात करें तो 324 से लेकर आपके 329। फिर देखते हैं नेक्स्ट। अब नेक्स्ट है आपका भाग 16, जिसमें कि आपके कुछ वर्गों के संबंध में विषय उपबंध जो बताए गए हैं आपके भाग 16 में है। और Article की बात करें तो 330 से आपका 342। अब नेक्स्ट आता है आपका भाग 17। भाग 17 में अगर हम देखें तो राजभाषा के बारे में उल्लेख है, जो कि आपका Article 343 से आपका 351 तक। फिर आता है आपका भाग 18, जिसमें कि आपके आपात उपबंध के बारे में बताया गया आपका भाग 18 में। और Article की अगर हम बात करें तो 352 से लेके आपका 360, ठीक है। जो भी आपके इमरजेंसीज हैं वो सभी किस भाग में, आपके भाग 18 में है, आपात उपबंध। तो फिर देखते हैं नेक्स्ट है आपका भाग 19। भाग 19 की अगर हम बात करें तो आपका प्रकीर्ण के बारे में, जो कि आपका 361 से आपका 367 तक है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका भाग 20। भाग 20 की अगर हम बात करें आपके इंपॉर्टेंट है गाइस भाग 20, क्योंकि संविधान संशोधन के बारे में है। और संविधान संशोधन किस देश से लिया गया है आपके भारतीय संविधान में, तो ये भी अगर आपको अभी नहीं पता है तो आप फर्स्ट वीडियो जरूर देखिएगा, जिससे कि सभी विदेशी स्रोत आपको अच्छे से क्लियर हो जाए, ठीक है। तो भाग 20 संविधान संशोधन एंड Article कौन सा है आपका संविधान संशोधन से संबंधित, तो 368। अब देखते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट आता है फिर आपका भाग 21, अस्थायी संक्रमणकालीन और विशेष उपबंध जो है आपके वह भाग 21 में है। और Article आपका 369 से लेकर 392 तक, ठीक है। अब नेक्स्ट और लास्ट है, क्योंकि बाईस, बाईस भाग हैं आपके, जो भारतीय संविधान में तो 22 भाग है, जो कि जिसमें कि आपका लास्ट भाग जो है, जिसमें कि संक्षिप्त नाम, प्रारंभ, हिंदी में जो प्रतिकृत पाठ और निरीक्षण है, ये सभी आपके भाग 22 में है और Article 393 से आपका 395। तो ये थे हमारे भाग 22 जो आपके सभी हमने आपको बता दिया है और किस अनुच्छेद से किस भाग में आपके संबंधित है तो ये भी हमने आपको बता दिया है। और आगे आने वाले ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो आपको मिलते रहेंगे छोटे छोटे टॉपिक करके, तो आप चैनल को Subscribe कर लीजिएगा जिससे आगे आने वाले सभी वीडियो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। एंड बेल आइकन प्रेस करते चलिएगा एंड शेयर कीजिएगा ज़्यादा से ज़्यादा एंड कमेंट कर, करके जरूर बताइएगा कि आपको ये हमारा पार्ट सेकंड कैसा लगा। एंड फर्स्ट पार्ट जरूर देख लीजिएगा जो हमारी Constitution की सीरीज स्टार्ट है, जिसमें कि Topic वाइज हम कर रहे हैं, ठीक है। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Thank You.